नमस्कार दोस्तों, तो आज हम बात करने वाले हैं राजकुमार राव की फिल्म विक्की विद्या का वो वाला वीडियो और आलिया भट्ट की फिल्म जिगरा के बारे में, जो कि बॉक्स ऑफिस पर अपना दूसरा हफ्ता खत्म करने जा रही है। तो इसी के साथ बात करेंगे इन दोनों मूवी के शुरुआती तेरह दिन के इंडियन नेट कलेक्शन के बारे में, और वहीं आज इसका चौदहवां दिन शुरू हो चुका है। तो देखेंगे कि चौदहवें दिन कितने का कलेक्शन करते हुए नजर आ रही है। चलिए शुरुआत करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपके अपने चैनल Sidhe Review को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपको यहाँ पर मूवियों से जुड़ी कलेक्शन के अपडेट सबसे पहले हिंदी में मिलते रहेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं विक्की विद्या का वो वाला वीडियो, जो कि बॉक्स ऑफिस पर 11 अक्टूबर 2024 को टोटल 2500 से ज़्यादा स्क्रीन पर वर्ल्ड वाइड में रिलीज कर दिया गया था, जो कि एक हिंदी कॉमेडी फिल्म है जिसको 30 करोड़ रुपए के बजट से बनाया गया था, जिसे डायरेक्ट किया था राज शांडिल्य ने, जिसके कास्ट में आपको काम करते हुए नजर आए थे राजकुमार राव, तृप्ति दिमरी, मल्लिका शेरावत और विजय राज जैसे कई उम्दा कलाकार। और इसी के साथ साथ आगे बढ़े तो आप देखते हैं कि इसने अपने शुरुआती तेरह दिन में इंडियन नेट कलेक्शन कितने का कर लिया है। वहीं आज इसका चौदहवां दिन शुरू हो चुका है, तो चौदहवें दिन ये कितने का कलेक्शन कर रही है। तो जैसे कि आप सभी को बता दूं, इसने अपने शुरुआती पहले हफ्ते में सत्ताईस करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था। और इसी के साथ साथ बात करें इसके बारह, तेरह, चौदहवें दिन के कलेक्शन के बारे में, तो बारहवें दिन इसने एक करोड़ दस लाख रुपए का कलेक्शन किया था। वहीं तेरहवें दिन की बात करें तो तेरहवें दिन इसने एक करोड़ बीस लाख रुपए का कलेक्शन किया था। वहीं चौदहवें दिन मतलब आज के दिन ये लगभग एक से डेढ़ करोड़ रुपए के आसपास का कलेक्शन करते हुए नजर आ रही है। ऐसे में इसका टोटल इंडियन नेट कलेक्शन छत्तीस करोड़ छाछठ लाख रुपए हो चुका है, जो कि काफी अच्छा कलेक्शन है। एक तरीके से देखा जाए तो वर्ल्ड वाइड की बात करें तो वर्ल्ड वाइड में इसने बावन करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई कर ली है। एक तरीके से यह मूवी हो चुकी है हिट। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं आलिया भट्ट की फिल्म जिगरा के बारे में, जो कि 11 अक्टूबर 2024 को टोटल वर्ल्ड वाइड में 2500 से ज़्यादा स्क्रीनों पर रिलीज किया गया था। और इसी के साथ साथ आप सभी को बता दूं, इसे डायरेक्ट किया था बसन बाला ने, जिसके अंदर आपको काम करते हुए नजर आए थे आलिया भट्ट, वेदांग रैना, आकांक्षा रंजन जैसे कई उम्दा कलाकार। वो इसको टोटल दो भाषाओं में रिलीज किया गया था, हिंदी और तेलुगु में, जिसका बजट 80 करोड़ रुपए था और यह एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी। अब देखना यह होगा कि इसने अब तक का टोटल कलेक्शन कितने का कर लिया है। तो पहला हफ्ता खत्म करने के बाद इसने बाईस करोड़ पैंतालीस लाख रुपए का कलेक्शन किया था और वहीं इसने ग्यारहवें दिन साठ लाख रुपए का कलेक्शन किया, बारहवें दिन पचपन लाख रुपए का और कल तेरहवें दिन इसने साठ लाख रुपए का कलेक्शन किया है। और वहीं आज इसका दूसरा हफ्ता खत्म होने जा रहा है, मतलब आज चौदहवें दिन बताया जा रहा है कि करीब चालीस से पचास लाख रुपए के आसपास का ही कलेक्शन करते हुए नजर आ रही है। एक तरीके से देखा जाए तो यह मूवी बहुत बेकार तरीके से पिट चुकी है। एक तरीके से देखा जाए तो राजकुमार राव की फिल्म के सामने ये कुछ नहीं लगी, इसने लगाया हुआ पैसा भी बाहर नहीं निकाल पाया है। एक तरीके से ये मूवी हो गई फ्लॉप। आपने इन दोनों मूवियों में से कौन सी मूवी देख ली है हमें कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। और आपको अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो आपके अपने चैनल Sidhe Review को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।